और फिर बाद में उन्होंने हिमालय जाकर माँ की कड़ी तपस्या की, माँ की साधना की। थर्टीन फरवरी 2011 इस दिन के ऊपर सुबह पाँच बजे, पौने पाँच पाँच बजे उनको माँ के दर्शन हुए फिज़िकल फॉर्म में। डॉक्टर ने ये बोल दिया था कि अगर दूसरी बार आपके ऊपर सर्जरी की गई तो हम आपको लिख के दे देंगे कि अगर ऑपरेशन थिएटर में से आप बाहर नहीं आ पाए तो हॉस्पिटल और डॉक्टर की जिम्मेवारी नहीं रहेगी। Then in next 11 days I was walking on my feet just by doing प्रार्थना, बाय डूइंग भक्ति, वो भी लेटे लेटे।
हाँ तो भाई स्वागत है अपनी जनता का Real11 presents realtalk with realhit के नए podcast में। इससे पहले podcast आगे बढ़े मैं आप लोग को बता दूं भाई वो घड़ी फाइनली आ चुकी है जिसका हम सभी को इंतज़ार था, 2023 के World Cup के मुकाबले का। यह मुकाबला होने वाला है इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का, जो कि आज है। चलो इसके मज़े उठाते हैं Real11 Pro Play के साथ। जल्दी जाइए डाउनलोड कर लें Real11, ये आपके भाई लोगों की ही ऐप है। तो चलिए इस podcast को फिर आगे बढ़ाते हैं और भाई इस podcast को एंड तक देखना, बहुत ही मज़ेदार कैंट बात हुई है इसमें, ठीक है। चलो
आज हमारे साथ फिर से मौजूद है parakh bhatt जी और आज फिर से हम बात करेंगे आध्यात्म की, स्पिरिचुअल बातें करेंगे, बहुत सारी चीज़ें जानेंगे, क्योंकि जैसा कि हमने आपको लास्ट एपिसोड में बताया था, ये 12 साल की उम्र से एक अलग पाथ पर निकल गए थे, स्पिरिचुअलिटी के पाथ पर निकल गए थे और इनकी जो जर्नी रही है इन 15 सालों में, कैसे इन्होंने अपने गुरुजी से मिले, कैसे इन्होंने तपस्या करी, कहाँ कहाँ ये गए, बनारस गए, बहुत सारी जगहों पर ये गए। तो आज हम इनकी लाइफ को थोड़ा ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे। पर बहुत सारी बार दोस्तों ऐसा होता है कि हम सब अपने पेरेंट्स से ये सुनते रहते हैं मंत्र जाप करो, या बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स के पास भी मेरी मम्मी बहुत ज़्यादा इन चीज़ों में मानती है, तो वो एक मंत्र दे देते हैं कि आप ये मंत्र जाप करो, ये मंत्र जाप करो। बट सच बताऊँ, मेरे माइंड में हमेशा से ये रहता था कि इससे क्या होगा, इससे क्या होता है। जैसे गायत्री मंत्र है, महामृत्युंजय मंत्र है, हमने सुना बहुत है। और पर्सनली जब पूजाओं में ये मंत्र जाप होता है, जब सारे ब्राह्मण मिलके जाप करते हैं तो पावर फील होती है हमें उस टाइम। बट मैं इसके पीछे का रीज़न समझना चाहता हूँ आपसे कि ये मंत्र क्यों होते हैं, क्या होते हैं, इनका असर कैसे हमारी लाइफ में होता है, क्या ये हमारी लाइफ में रोल प्ले करते हैं।
सबसे पहले नमस्ते और Thank you मुझे वापस यहाँ पे आमंत्रण देने के लिए।
नमस्ते।
मैं बहुत ही ज़्यादा ग्रेटफुल हूँ आप सभी को। आपका प्रश्न बहुत ही ज़्यादा वैलिड इसलिए क्योंकि आज की तारीख में हमारे कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में बहुत सारे यंगस्टर्स को ये प्रश्न हो रहा है कि हमें मंत्र का जाप क्यों करना है। अगर शास्त्रोक्त भाषा में बात करें तो मंत्र का जो अर्थ रहता है ना, वो दो धातुओं से बनता है, मन और त्र।
त्र यानी तारना। किसी चीज़ से अगर आपको मान लो इस संसार से बाहर निकलना है, जन्म और मरण के, जन्म और मृत्यु के जो चक्र है उसमें से अगर बाहर निकलना है तो उसे कहा जाता है तारना। और तार वही सकता है जो परम शक्ति परमात्मा है। इनके अलावा किसी के बस की ताकत नहीं, किसी की शक्ति नहीं तारना। तो जो मन को तार सके, हमारे कॉन्शियसनेस को तार सके, वो होता है मंत्र। फिर आता है यंत्र, यम और त्र। जो यम मतलब मृत्यु के जो देवता हैं उनसे भी आपको बचा सकता है, जो एक पावरफुल सिस्टम, उन्हें कहा जाता है यंत्र। फिर आता है तंत्र। तन यानी देह, शरीर। हमारे शरीर की जो एक लिमिटेशंस होती है बहुत सारी, जैसे कि हमने बहुत सारे बार ये सुनते रहते हैं कि आ, वो साधु महात्मा ये कर सकते, वो कर सकते, वो अपने बॉडी के बियॉन्ड चले गए हैं। तो वो कैसे चला जाता है? वो जब तंत्र का प्रयोग होता है, तन के लिमिटेशन से बाहर निकलकर, शरीर के लिमिटेशन से बाहर निकलकर जो सिस्टम का प्रयोग करके आप परमात्मा तक पहुंच सकते हो, अपने बॉडीली लिमिटेशंस को ओवरकम कर सकते हो, उसे कहा जाता है तंत्र। मंत्र की शक्ति इसलिए ज़्यादा मानी जाती है क्योंकि आदिकाल से मंत्र चले आते हैं। मंत्र का अगर सरल अर्थ हम करें तो ध्वनि, आवाज़, एक ऐसी ध्वनि जिसके ऊपर पर्टिकुलरली बहुत सारा इन्वोकेशन करा गया है। आज की तारीख में हमें ये पता है कि विज्ञान ये साबित कर चुका है, अगर आप एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी के साथ किसी डोर या फिर जो विंडो ग्लास रहता है उसके ऊपर आप ध्वनि का उसे फेंका जाए तो वो ग्लास को भी तोड़ सकता है। तो अगर सिंपल ध्वनि ये चीज़ कर सकता है तो अगर एक इन्वोक्ड मंत्र, एक इन्वोक्ड ध्वनि की अगर बात करें, इन्वोक्ड मंत्र की बात करें, स्तोत्र की बात करें, पाठ की बात करें, तो वो क्या कुछ नहीं कर सकता। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब मंत्र की हम बात करते हैं तब पौराणिक काल में, एंशिएंट टाइम के अंदर बहुत सारे ऋषि मुनियों ने अलग-अलग मंत्रों के ऊपर काम किया था।
तो ये मंत्र, सॉरी मैं आपको कट कर रहा हूँ, ये मंत्र किसी ने लिखे हैं या मतलब ऐसा मैंने सुना है कि उन्हें तपस्या में ये मंत्र सुनाई देते थे, तो ये इसका ओरिजिन कहाँ से है मंत्रों का?
मतलब उसकी बात कर लेते हैं जो गायत्री मंत्र है, वो हम सभी ने सुना है, तो उसका ओरिजिन कहाँ से है, वो कहाँ से?
जी, ओके। आपने जो प्रश्न पूछा कि मंत्र के दृष्टा होते थे, जैसे गायत्री मंत्र के जो दृष्टा है वो है ऋषि विश्वामित्र। सबसे पहले गायत्री मंत्र जिनको प्राप्त हुआ ब्रह्मांड के थ्रू, ब्रह्मांड की शक्तियों के थ्रू, वेद माता गायत्री के पास से, वो थे ऋषि विश्वामित्र जी। बहुत ही सुंदर कथा पुराणों में दी गई है। एक बार राजा कौशिक अपनी सेना के साथ पहुँचे ऋषि वशिष्ठ के आश्रम में। और ये माना जाता था कि ऋषि वशिष्ठ के पास एक ऐसी गाय थी जो आपकी इच्छा पूर्ति कर सकती थी। आप जो भी उनके पास मांगो, जो भी डिज़ायर करो, वो आपको दे सकती थी। और बहुत बड़ी सेना थी राजा की। ऋषि वशिष्ठ का आश्रम बहुत छोटा था, लेकिन फिर भी ऋषि वशिष्ठ ने पूरी सेना को भरपेट खाना खिलाया, इंक्लूडिंग राजा। तो राजा वॉज एक्सट्रीमली सरप्राइज्ड कि एक फक्कड़ संत के पास, जो संन्यासी है, जो तपस्वी है, उनके पास इतना खाना और इतनी संपत्ति आई कहाँ से कि वो पूरी सेना को खाना खिला पाए। और उन्होंने अपनी जिज्ञासा प्रस्तुत करी ऋषि वशिष्ठ के पास कि महाराज ये हुआ कैसे, मैं जानने के लिए आतुर हूँ। तो ऋषि वशिष्ठ सत्यवक्ता थे और सत्यनिष्ठ तपस्वी थे। उन्होंने कहा कि जो मेरे पास गाय है वो आपकी इच्छा पूर्ति का वरदान देने वाली गाय है, तो आप उनसे जो भी मांगो वो आपको दे देती है। तो राजा कौशिक अल्टीमेटली उनका जो एक राजा के तौर पर जो नेचर रहता है, जो प्रकृति रहती है, उन्होंने ऋषि वशिष्ठ को कहा कि आप जो संपत्ति चाहिए मुझसे मांग लो, मुझे ये गाय दे दो, मुझे ये गाय तो अपने राज्य में चाहिए ही चाहिए, क्योंकि ऐसी गाय राजमहल में ही शोभा देती है, एक संत के कुटीर में नहीं। तो ये वाक्य हुआ, लेकिन ऋषि वशिष्ठ किसी भी हालत में मानने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि गाय उनके लिए सिर्फ गाय नहीं थी। हमारे सनातन धर्म में शुभम चार स्तंभ माने जाते हैं, आध्यात्म के चार स्तंभ माने जाते हैं, जो है गौ, गंगा, गीता और गायत्री। गौ यानी गाय माता, गीता यानी भगवत गीता, श्रीमद् भगवत गीता, गंगा यानी हमारी गंगा माता नदी, और गायत्री यानी वेद माता गायत्री, सवितुर गायत्री। तो ऋषि वशिष्ठ के लिए गाय सिर्फ एक पशु नहीं थी, उनके लिए वो माता थी। तो कोई अपनी माता को बेच नहीं सकता। इस वजह से उन्होंने राजा को कहा कि आप कुछ भी कर लो, मैं गाय तो नहीं दूंगा। और राजा गुस्सा हो गए कि गाय तो मैं लेकर रहूँगा। और उन्होंने अपनी पूरी सेना के साथ हमला करने की कोशिश की और बहुत सारा संघर्ष हुआ उनके बीच में। लेकिन ऋषि वशिष्ठ के पास बहुत सारी सिद्धियाँ थी, अस्त्र शस्त्र बहुत सारी चीज़ें उनके पास थी, तो अपनी विद्या से वो अकेले ही काफ़ी थे कि पूरी सेना का सफाया कर पाए। उनको बुरा लग गया कि मैं राजा होने के बावजूद मेरी सिर्फ इतनी ही क्षमता, मेरी इतनी ही कैपेबिलिटी कि मैं एक एक तपस्वी, एक इंसान के सामने हार जाऊं। मैं अपने आप को इतना सक्षम बनाऊंगा तप करके कि अब मुझे कोई नहीं हरा पाएगा। वे अपना राज्य छोड़कर जंगल में चले गए तप करने के लिए। और कौशिक जी जब जंगल में थे तब उन्हें बहुत सालों की तपस्या के बाद भगवान देवाधिदेव महादेव के दर्शन प्राप्त हुए।
और दर्शन के दौरान उन्होंने महादेव से अस्त्रों की अस्त्रों की मांग रखी, अस्त्रों का वरदान मांगा कि मुझे ऐसे शक्तिशाली अस्त्र दीजिए कि मैं उनका प्रयोग किसी के भी ऊपर करूं, वो इंसान मेरे सामने पराजय स्वीकार कर ही ले। महादेव ने तथास्तु कहा और वो वहाँ से अंतर्ध्यान हो गए। राजा कौशिक ने फिर से सेना लेकर वो आए ऋषि वशिष्ठ के आश्रम के ऊपर और उन्होंने अपने अस्त्रों का उपयोग किया, अपनी विद्याओं का उपयोग किया। इस बार भी ऋषि वशिष्ठ के सामने वो हार गए, उनका पराजय हुआ। अब ये चीज़ जो थी वो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा चौंका देने वाली थी, क्योंकि महादेव के वरदान को कोई नहीं टाल सकता। उनके वरदान के सामने, उनकी दी हुई सिद्धि के सामने टिकने की ताकत किसी में नहीं थी। तो उन्होंने अपनी पराजय स्वीकार की। उन्होंने दंडवत करके उनको पूछा कि मुझे आप बताइए कि आपके पास ऐसी कौन सी सिद्धि है, ऐसी कौन सी विद्या है जो महादेव के वरदान को भी पराजय कर सकती है, उनके वरदान को भी निष्फल बना सकती है। तब ऋषि वशिष्ठ ने कहा, और ये जो विधान है, ये विधान आपके पहले प्रश्न का भी उत्तर है कि मंत्र में ये शक्ति क्यों होती है, मंत्र में इतनी ऊर्जा क्यों होती है। ऋषि वशिष्ठ ने कहा कि आप मंत्र की शक्ति लेकर आए हो, जबकि मैं स्वयं मंत्र बन चुका हूँ। इस कारण से जब आप किसी की शक्ति लेकर आते हो तब आप उसके साथ जुड़े हुए नहीं होते हो, लेकिन एक मंत्र की शक्ति जब एक साधक के साथ जुड़ जाती है ना, तब वो ऐसे ऐसे कमाल कर सकती है कि आप सोचना भी आपको मुमकिन ना हो, आपके लिए नामुमकिन हो जाए। और ये बात जानकर राजा कौशिक को बड़ी हैरानी हुई और उन्हें ये ज्ञान हुआ कि मुझे अगर इस प्रकार की सिद्धि चाहिए तो कड़ा कड़ी तपस्या करनी पड़ेगी, कड़ी साधना करनी पड़ेगी। और फिर वापस से वो जंगल में गए। उन्होंने वेद माता गायत्री का ध्यान शुरू किया। उनको वेद माता इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो चारों वेदों की माता है। हमारे जितने भी मंत्र, जो वैदिक मंत्र हैं, वो जिन चार शास्त्रों में से हमें मिले हैं वो है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। और जो उन चार वेदों की माता है, जगत जननी है, वही वेद माता गायत्री की उन्होंने उपासना शुरू की। और तब जाकर उन्हें बहुत सालों की तपस्या के बाद सवितुर गायत्री मंत्र प्राप्त हुआ और वो बने मंत्रद्रष्टा ऋषि विश्वामित्र, जो विश्व के मित्र है, जो विश्व कल्याण के लिए काम करते हैं, उन्हें कहा गया विश्वामित्र। और तब जाकर हमें ये मंत्र का पहली बार उल्लेख मिलता है, ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। और ये मंत्र, जैसे आपने पूछा कि ऋषि वशिष्ठ ऋषि विश्वामित्र गायत्री मंत्र के मंत्र दृष्टा माने जाते हैं, वैसे ही अलग अलग मंत्रों के अलग अलग दृष्टा रहते हैं हमारे यहाँ पे। जैसे हम बात करें सप्तश्लोकी चंडी पाठ की, तो वहाँ पे तीन मंत्र दृष्टा, तीन देवता माने जाते हैं। और एक चीज़ मैं यहाँ पे वो भी ऐड करना चाहूँगा कि आज की तारीख में हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं ना काफ़ी बार, लेकिन हमारे मंत्रों का जो विनियोग रहता है, कोई भी मंत्र का जप करने से पहले, आप साधना शुरू करने से पहले उसका एक संकल्प लेना पड़ता है, एक विनियोग करना पड़ता है, और उस विनियोग के अंदर उस मंत्र के देवता का नाम, उनका वर्णन किया जाता है। वुमेन एम्पावरमेंट का जो एक स्त्री सशक्तिकरण का एक कॉन्सेप्ट जो वेस्टर्न से यहाँ पे आया भारत में, आप एक बार शास्त्रों को ध्यान से पढ़ोगे आपको पता चलेगा कि वास्तव में वुमेन एम्पावरमेंट यहाँ यहाँ पे पहले से ही था। दुर्गा सप्तश्लोकी चंडी पाठ, उसमें जो विनियोग है, उनके जो देवता है उन्हें नाम दिया गया है महासरस्वती, महालक्ष्मी, महाकाली। तो ऐसा एक पूरा श्लोक आता है वहाँ पे। यहाँ पे हमें ये समझने मिलता है कि जब हम देवता की बात करते हैं तब शास्त्रों में देवता और देवी ऐसा उल्लेख नहीं मिलता। शास्त्रों में देवी माँ को भी देवता की ही उपमा दी गई है। शास्त्रों में महाकाली की बात करें, महालक्ष्मी की बात करें या फिर महासरस्वती की बात करें, उनको एक फेमिनाइन बाउंड्री में क्लोज करके रखा नहीं गया। तो हमारे यहाँ पे स्त्री सशक्तिकरण, वुमन एम्पावरमेंट का कॉन्सेप्ट आदिकाल से चला आ रहा है, क्योंकि हमने और हमारे शास्त्रों ने कभी भी मेल और फीमेल यानी कि प्रकृति और पुरुष के बीच में अंतर किया ही नहीं था। जैसे कि अर्धनारीश्वर, भगवान शिव ही पार्वती है और पार्वती ही शिव है। ये कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ पे बहुत सालों से चलता आ रहा है, लेकिन आज की तारीख में हम वो भूलते जा रहे हैं अनफॉर्चुनेटली। तो ये एक आपके प्रश्न का ब्रीफ आंसर था।
दोस्तों, बातों को आगे बढ़ाने से पहले बात कर लेते हैं हमारी ऐप Real11 के बारे में। Real11 Pro Play पे आप बहुत आसान से सवालों के जवाब देकर बहुत सारे लाखों का इनाम जीत सकते हो। तो आपको मैथ से रिलेटेड बहुत ही आसान से सवालों के जवाब देने हैं। बस जिन क्वेश्चंस पे आप कॉन्फिडेंट हो उनके आंसर्स चुनो, amount और स्लॉट अपने हिसाब से बुक करो और ट्रेड कंफर्म कर दो। सिंपल। डाउनलोड करो Real11 App, link description में है, और हमारा रेफरल कोड यूज़ करना realhit। और गाइस, World Cup का टाइम है, खूब पैसे छापो। चलो बातों को आगे बढ़ाते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग बातें चल रही हैं। और सर, ऐसा क्यों कहा जाता है कि मंत्रों को 108 बार, 1008 बार, मतलब ऐसे नंबर स्पेसिफाई क्यों करते हैं कि इतनी बार बोलोगे तभी असर मिलेगा? मतलब ऐसा क्यों नहीं कि एक बार कर लिया दिन में तो असर नहीं दिख रहा, ऐसा क्यों होता है?
मैंने शायद लास्ट podcast में एक बात करी थी कि आप अगर पानी की एक बूंद चट्टान के ऊपर डालोगे तो आपको उसका असर नहीं मिलेगा, लेकिन वही बूंद अगर बार बार पाँच साल दस साल तक एक ही जगह पे गिरती रही तो उसमें छेद हो जाएगा। वैसे ही अगर आपको किसी भी प्रोफेशन में आगे बढ़ना है तो कुछ सालों तक मेहनत करनी पड़ेगी, प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। जैसे आज हम यहाँ पे बैठे हैं, ये podcast शुरू करने से पहले माइक से लेकर, माइक चेक से लेकर बहुत सारे प्रिपरेशन से हमें गुजरना पड़ा, राइट? जब आपने ये चैनल शुरू करी होगी उससे पहले आपने बहुत सारा प्लानिंग किया होगा, बहुत सारा ब्रेनस्टॉर्मिंग किया होगा, तब जाकर ये चैनल इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल बनी। realhit को आज लोग इतना प्यार दे रहे हैं, उसका कारण आप सबकी मेहनत है, और ये मेहनत एक दो साल की नहीं है, काफ़ी सालों की है। वैसे मंत्र की जब हम बात करते हैं तब एक बार उसका जप करने से उनकी इम्पैक्ट नहीं आती, उस मंत्र को जागृत करना पड़ता है, इन्वोक करना पड़ता है, उसकी ऊर्जा जो ब्रह्मांड में घूम रही है उस ऊर्जा को टैप करना पड़ता है, क्योंकि ऊर्जा का ना तो नाश होता है ना ही ऊर्जा का सृजन होता है। भगवत गीता में श्री कृष्ण ने कहा है, नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः। आत्मा जो है वो ऊर्जा है और ऊर्जा का नाश नहीं हो सकता, उसका क्रिएशन भी नहीं हो सकता, वो सिर्फ ट्रांसफ़र हो सकता है। तो इसलिए हमें ये विधान दिया गया कि अगर आपको किसी भी ऊर्जा को टैप करना है, प्राप्त करना है उस ऊर्जा को, तो सबसे पहले उस ऊर्जा के साथ जुड़ना पड़ेगा थ्रू साधना, थ्रू उपासना। तो ये जो है वही कारण है कि हमें क्यों ये कहा जाता है कि आपको इस मंत्र को सोलह हज़ार बार, बार जप करना है। गायत्री मंत्र का एक जो पुरस्चरण, महापुरस्चरण कहा जाता है, महाअनुष्ठान, वो होता है चौबीस लाख जप का। तो ये विधान इसलिए दिए गए हैं क्योंकि ऋषि मुनियों को पता था, पता था कि जब एक समय ऐसा आएगा ये मंत्रों की ऊर्जा किसी को प्राप्त करनी होगी, और अगर वो सामान्य मनुष्य होगा लेकिन वो अगर इतना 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 करेगा तो वो डेफिनेटली उस ऊर्जा के साथ कनेक्ट करके उस मंत्र से बहुत सारे बेनिफिट्स ले पाएगा। तो ये रीज़न था।
एक आप मंत्र बता रहे थे जो विष्णु जी ने, भगवान विष्णु जी ने लक्ष्मी जी को दिया था और वो अभी तक चलता आ रहा है, और आप बता रहे थे कि आपके गुरु जी के पास भी वो मंत्र है। सो उसके बारे में थोड़ा आप बताओ कि आप ऑब्वियसली ये तो नहीं बताओगे कि क्या मंत्र है, बट वो कित, अ, उसकी क्या पावर्स हैं और क्या है उसके बारे में कुछ थोड़ा बताओ।
उसकी जो शुरुआत हुई थी ये पूरे वाक्य की, उसके लिए मुझे थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा, कर्म के सिद्धांत के ऊपर जाना पड़ेगा और फिर मैं आपके प्रश्न के उत्तर के ऊपर आ पाऊँगा। मेरी ज़िंदगी में बारह साल में जब मुझे पहली बार दीक्षा मिली, तब वो जो मेरे मेरे पहले गुरु थे उनका देहांत बहुत जल्द हो चुका था। तो आप मान सकते हो कि बारह साल से लेकर टिल ट्वेंटी ट्वेंटी तक मेरे कोई गुरु नहीं थे। मैं बहुत सारे आश्रमों में घूमा, बहुत सारी जगह को एक्सप्लोर किया, लेकिन एक जो एक कनेक्शन फील होता है एक गुरु के साथ, वो कनेक्शन मुझे कहीं पे भी फील नहीं हो रहा था अनफॉर्चुनेटली। लेकिन अगर आपको तंत्र के मार्ग के ऊपर आगे बढ़ना है तो एक गाइडेंस तो आपके पास होना ही चाहिए। और मैं स्टक हो चुका था। एक दौर, एक फ़ेज़ मेरे जीवन में ऐसा आया था जब मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा था अपनी साधना की जर्नी में। और बीच में एक घटना ऐसी हो गई जो मेरे लिए बहुत बड़ी ट्रेजेडी साबित हुई थी। जब मैं उन्नीस साल का था, दो हज़ार पंद्रह के एंड में, डॉक्टर ने बताया कि मैं सीवियर स्लिप डिस्क से अभी गुज़र रहा हूँ। वो पेन पूरा चल रहा था उस टाइम पे और एल फाइव एस वन जो डिस्क रहती है वहाँ पे मेरा पेन चल रहा था। और सामान्यतः ये जो पीड़ा रहती है, ये जो समस्या आती है, वो छोटी एज में यानी कि कम उम्र, टीनेज काल में कम आती है। ये जो समस्या ज़्यादातर जो एक वृद्ध लोग होते हैं, जो उम्र से बड़े हो चुके हैं, उनको ये समस्या ज़्यादा आती है। तो डॉक्टर ने कहा कि थोड़ी दिक्कत इसलिए ज़्यादा आएगी आपको क्योंकि अभी बहुत लंबा समय आपको गुजारना है, आपकी बहुत ज़िंदगी लंबी पड़ी हुई है आपके सामने। उस दौरान मेरा ऑपरेशन हुआ और ऑपरेशन के बाद एक नई जर्नी शुरू हुई राइटिंग की। उस वक्त पे मैं बहुत सारे क्वेश्चंस कर रहा था अपने आप को कि मेरे साथ ही क्यों हुआ, मैं इतना भक्ति करता हूँ, इतनी साधनाएँ करता हूँ, माँ का इतना जप करता हूँ, फिर भी माँ ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। और काफ़ी बार हमें ये देखने को मिलता है कि जब भी इंसान परेशानी में आ जाता है, प्रॉब्लम में आ जाता है ना, तब हम फरियाद करने लगते हैं, कंप्लेन करने लगते हैं कि हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन उसका वास्तविक कारण शायद आपको उस वक्त पता ना चले, लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे ना आपकी ज़िंदगी में, वैसे आपको पता चलेगा कि इसके पीछे का वास्तविक कारण क्या था। तो मैं आगे बढ़ता गया, मेरी एक राइटिंग की जर्नी शुरू हुई, मेरी लेखन यात्रा शुरू हुई। तब तक मैं कभी लिखता नहीं था और जब ऑपरेशन के बाद मेरा एक बेड रेस्ट का टाइम मुझे डॉक्टर ने दिया हुआ था, उस वक्त में मैंने लिखना शुरू किया। कट शॉर्ट, फिर वो चीज़ चली चली चली, मैं लिखता गया, बहुत सारे साल बीते। 2020 में सबसे पहली बार I was researching about Shri Vidya Sadhana. Shri Vidya Sadhana uh, Bharat की जो 10 महाविद्या है उनमें से सर्वोच्च Tantra vidya मानी जाती है, the highest tantra vidya, one of the highest. और uh, उनके बारे में मैं रिसर्च कर रहा था पूरा, और उस वक्त पे uh, ओम स्वामी जी का एक वीडियो यूट्यूब के ऊपर मेरे ध्यान में आया, जिन जिस वीडियो के अंदर उन्होंने श्री यंत्र के 9 आवरणों की बात करी थी। और पता नहीं क्यों वो वीडियो देखते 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 मेरी आंखों में से आंसू गिरने लगे, मुझे पता नहीं चला। तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि कहीं थोड़ा शायद पूर्व जन्म का कोई कनेक्शन मेरे मेरा उनके साथ हो सकता है। फिर आगे बढ़ा समय, 2021 में एक्सप्लोरेशन चला चला चला, 2022 आया। 2022 में भाई आ, मेरी एक आ, साधना चल रही थी गुप्त नवरात्रि में, जो आषाढ़ महीने की नवरात्रि होती है वो गुप्त नवरात्रि मानी जाती है, और वहाँ उस गुप्त नवरात्रि के अंदर आपको आ, अलग प्रकार की तंत्र साधनाएं करनी होती है। तो I was doing that. वो साधना जैसी ख़त्म हुई, उसके तुरंत बाद Again my spine pain was elevated और इसका रीज़न मुझे पता नहीं था। और ये जो समस्या मेरी आई मेरी ज़िंदगी में, डॉक्टर ने ये बोल दिया था कि अगर दूसरी बार आपके ऊपर सर्जरी की गई तो हम आपको लिख के दे देंगे कि अगर ऑपरेशन थिएटर में से आप बाहर नहीं आ पाए तो हॉस्पिटल और डॉक्टर की जिम्मेवारी नहीं रहेगी, हम रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेंगे, ये रिस्क आपका ही रहेगा। पहली बार का ऑपरेशन हो हम कर सकते हैं, लेकिन वही जगह जहाँ पे ऑलरेडी एक ऑपरेशन हो चुका है और वो भी स्पाइन, स्पाइन हमारा पूरा बेस होता है, स्पाइनल कॉर्ड और स्पाइन, ये दो जगह ऐसी होती है, और माइंड जो पूरा कनेक्टेड नर्वस सिस्टम है, अगर उसमें कुछ भी छेड़छाड़ हुई, कुछ भी टेढ़ा मेढ़ा हो गया तो बात ख़त्म, केस ख़त्म। और हमने कहा ठीक है वेट करते हैं फिर, क्योंकि रिस्क तो लेना नहीं था दूसरी बार ऑपरेशन का। और उस वक्त पे मेरे से मैं कंटिन्यूअसली प्रार्थना कर रहा था और स्वामी जी को मैंने ऑलरेडी गुरु पद के ऊपर धारण कर लिया था उस वक्त पे। ये मैं बात कर रहा हूँ अक्टूबर 2022 की। और जब मैंने स्वामी जी को पहली बार गुरु पद के ऊपर धारण किया, वो समय था जुलाई 2022, जब गुप्त नवरात्रि शुरू हुई थी। और तब वो जो मेरी 9 दिन की साधनाएं थी चल रही थी, उस वक्त पे मैंने सबसे पहली बार उनको अपने सच्चे दिल से, हृदय से उनको गुरु के पद के ऊपर स्थापित किया था। आपको बहुत आश्चर्य होगा, 27 सितंबर को डॉक्टर ने निदान किया, ट्रीटमेंट किया कि आप अभी रेस्ट करो, बिल्कुल पॉसिबिलिटी नहीं है कि 2 महीने तक आप खड़े भी हो पाओ, पॉसिबिलिटी नहीं है। Then in next 11 days I was walking on my feet just by doing प्रार्थना, बाय डूइंग भक्ति, वो भी लेटे लेटे। मैं बैठ नहीं पा रहा था, मैं ना करवटें ले पा रहा था, कुछ नहीं कर पा रहा था मैं।
ये आप हॉस्पिटल में कर रहे थे, घर पे थे आप?
नहीं, घर पे पूरा बेड रेस्ट था, मैं बाहर नहीं निकल पा रहा था। सिर्फ और सिर्फ खाना खाने के लिए मुझे 5-10 मिनट बैठने के लिए परमिशन दी गई थी, उसके अलावा मैं कम्प्लीटली बेड के ऊपर था।
हम्म।
11 दिन के बाद जब मैं गया हॉस्पिटल और डॉक्टर ने देखा कि ये पेशेंट चल के आ रहा है, तब वो अपनी कुर्सी के ऊपर से खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि मेरी 35 साल की करियर में, मेडिकल करियर में मैंने ऐसा केस कभी नहीं देखा, आपने कौन सी ट्रीटमेंट ट्राई करी? और मेरे पास तब शायद एक ही जवाब था, एक ही उत्तर था, प्रार्थना, भक्ति, that's it. Cut to January 2023, पहली बार मैं स्वामी जी से मिला, आ, या कह सकते हैं कि उनकी कृपा से मुझे उन, उनको मिलने का अवसर प्राप्त हुआ, और वो भी बद्री का आश्रम में, जो है हिमाचल प्रदेश में एक आश्रम है सोलान में। और वहाँ पे 6, 7 और 8 ये 3 दिन एक रिट्रीट थी, एक डिस्कोर्स का प्लानिंग किया हुआ था लोगों के लिए। मैं पहली बार गया और जैसे ही शाम को स्वामी जी 6:30 बजे के आसपास उनका आगमन हुआ गर्भगृह के अंदर, हॉल के अंदर, मेरे पास आज की तारीख में भी अल्फाज नहीं हैं उस क्षण को डिस्क्राइब करने के लिए।
ललिता सहस्त्रनाम में कहा गया है, उद्यत भानु सहस्राभा चतुर्बाहु समन्विता राग स्वरूप पाषाढ़्या क्रोधाकारांकुशोज्ज्वला मनोरूपेक्षुकोदंडा पंचतन्मात्र सहायका निजारुण प्रभापूर मज्जत ब्रह्मांड मंडला चंपकाशोक पुन्नाग सौगंधिक लसत्कचा कुरुविंद मणिश्रेणी कनत कोटीर मंडिता। जैसे हजारों सूर्यों की जो आभा रहती है, उनका जो तेज रहता है ना, वो आपके सामने आ जाए और आपको क्या फील हो। और सूर्य भी मध्याह्न का सूर्य नहीं, दोपहर का सूर्य नहीं, जो उगता सूर्य, मतलब जो इनका सूर्य उदय हो रहा है, वैसे अगर हज़ार सूरज आपके दृष्टि के सामने आ जाए तो वो तेज कितना लार्जर देन लाइफ होगा ना। जैसे ही उनका आगमन हुआ गर्भगृह के अंदर, मुझे ये एहसास हुआ कि मैं स्वयं माँ आदि पराशक्ति के सामने खड़ा हूँ, क्योंकि उन्होंने अपनी साधना के जर्नी के दौरान, अपनी यात्रा के दौरान माँ महात्रिपुर सुंदरी को जागृत किया था श्री विद्या साधना के थ्रू। और उसके बाद जब वो साधना ख़त्म हो गई थी, उसके बाद उन्होंने भगवान श्री कृष्ण का साक्षात्कार किया था। तो मस्कुलिन और फेमिनाइन दोनों जो एक प्रकृति और पुरुष का एक एस्पेक्ट रहता है, जो मिलन होता है ना परमात्मा का, वो उनके अंदर विराजमान था, उनके अंदर विद्यमान था। और ऐसा कहा जाता है कि स्वामी जी के आसपास पंद्रह नित्याएँ विद्यमान रहती है, पंद्रह अदृश्य शक्तियाँ। नित्याएँ यानी जो माँ आदि पराशक्ति की सखी मानी जाती है, उनकी अगर सरल भाषा में कहें तो फ्रेंड्स जिन्हें कहा जाता है, वो पंद्रह दिव्य नित्याएँ उनके आसपास विद्यमान हैं। और जब कभी भी आप उनके पास जाओ या फिर वो आपके बीच में से निकले, एक ऐसी सुवास फैल जाती है जो दुनिया के किसी परफ्यूम में से आपको नहीं प्राप्त हो सकती। दुनिया का सबसे महंगा परफ्यूम भी उनके सामने, उनकी जो एक फ्रेगरेंस रहती है, दिव्य डिवाइन फ्रेगरेंस, उनके सामने फीका लगना लगने लगता है आपको। तो ये जब मेरा साक्षात्कार उनसे पहली बार हुआ, Shubham, I was crying for forty five minutes continuously out of the blue, कोई रीज़न नहीं था। इतना भाव मेरे अंदर उमड़ रहा था, इतनी इतनी भक्ति उमड़ रही थी। पंद्रह साल से जिस माँ की मैंने उपासना की थी, जिस माँ को मैंने पूजा था, वो वही क्षण थी जब मुझे लगा कि स्वयं माँ आदि पराशक्ति प्रकट हो चुकी है मेरे सामने। मुझे लगा कि मेरी साधना पूर्ण हो चुकी है। तो यहाँ से आपने जो एक प्रश्न पूछा कि महाविष्णु से जो मंत्र महालक्ष्मी जी को प्राप्त हुआ वो क्या था और कौन से संप्रदाय के साथ जुड़ा हुआ था, स्पिरिचुअल लीनिएज के साथ। तो ओम स्वामी जी के जो एक लीनिएज है वो है उदासीन संप्रदाय। उदासीन संत, उदासीन नागा साधु रहते हैं बहुत सारे, जो आदिकाल से वो संस्कृति, वो संप्रदाय चला आ रहा है। उस संप्रदाय का जो मूल है, जो रूट है, वो महालक्ष्मी, महाविष्णु से महालक्ष्मी को एक मंत्र प्राप्त हुआ। जो मंत्र प्राप्त हुआ था वो इसलिए दिया गया था ताकि आप नारायण भाव में स्थित हो पाओ। नारायण भाव क्या होता है? जब आपके पास ऐश्वर्य आ जाए, जब आपके पास स्वयं महालक्ष्मी आ जाए, लेकिन अगर उसे उपयोग कैसे करा जाए ये आपके पास समझ ना, ना हो तो वो पूरा इग्नोरेंस आ जाता है आपके अंदर, ईगो आ जाता है संपत्ति के लिए, पैसे के लिए। वो इग्नोरेंस ना आए और आपका जो चित्त है, आपका जो मन है, वो नारायण भाव में स्थित रहे, इस हेतु के साथ, इस प्रयोजन के साथ भगवान महाविष्णु ने एक मंत्र दिया महालक्ष्मी जी को। और फिर बाद में वो मंत्र पास ऑन होके सनत कुमार जी के पास आया और उनके बाद देवऋषि नारद के पास वो मंत्र पहुंचा। देवऋषि नारद से होते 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 आगे चलते चलते जो हमारे गुरु थे, गुरु नानक देव जी, गुरु नानक देव के जी, जी के एक पुत्र थे श्री चंद्र जी। बहुत ही कम लोगों को ये पता है कि वो बहुत बड़े संत थे। हम आज कहते रहते हैं ना कि धर्म ये धर्म वो, अलग अलग धर्म की बात करते रहते हैं, लेकिन सिख धर्म में गुरु नानक देव के पुत्र ने ऐसी ऐसी साधनाएं करी थी और वो भी वैदिक साधनाएं, तंत्रोक्त साधनाएं। तो वहाँ से ये ये जो 500 साल पहले ये मंत्र चलता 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 फिर ओम स्वामी जी के जो गुरु थे नागा बाबा जी, उनका देहांत पिछले साल ही हुआ दिसंबर 2022 में, तो उनके पास ये मंत्र पहुंचा। ध्यान देने लायक बात ये भी है कि नागा बाबा जो थे उनको सिर्फ उदासीन संप्रदाय की दीक्षा नहीं मिली थी, उनको अघोरी हरिनाम दास जी के पास से भी एक दीक्षा मिली थी और बाकी अलग-अलग उन्होंने बहुत सारी अपनी साधनाएं करी थी और गुरु उनके रहे थे। Just like that Om Swami ji के भी अपने गुरु रहे थे, उनकी अलग-अलग साधनाएं रही थी। तो वो एक संप्रदाय का पूरा एक मिक्सचर आप कह लो कि जैसे एक अच्छी आप रेसिपी, स्वामी जी ये चीज़ कहते हैं अपने डिस्कोर्स में कि जैसे आप एक अच्छी पुडिंग तैयार करना चाहते हो, एक अच्छा आपको डेजर्ट तैयार करना है, तो बहुत सारी रेसिपी या फिर आ, सामग्री को मिला के, सामान को मिला के एक टेस्टी फ्लेवर वाली डेजर्ट पुडिंग तैयार करी जाती है ना, वैसे ही सारे संप्रदाय को मिला के स्वामी ओम स्वामी जी का संप्रदाय आगे आखिर में बना। और उस संप्रदाय के थ्रू अभी लास्ट में उन्होंने अभी सभी लोगों को 2011 से उन्होंने दीक्षा देने की शुरुआत की, जब उनको माँ आदि पराशक्ति का साक्षात्कार हुआ था। तो ये जो कहानी थी, ये जो पूरा एक आ, सत्य घटना थी। आ, मंत्र की ताकत और मंत्र कितना पुराना हो सकता है, स्वामी जी ये कहता है कि ये लाखों साल पुराना अगर मैं कहूँ तो भी वो अन्याय होगा मंत्र के साथ, क्योंकि ये मंत्र करोड़ों साल पुराना हो सकता है, कोई नहीं जानता। लाखों साल तो बहुत कम बता रहा हूँ मैं। तो जब आपको आप, आप एक संप्रदाय के साथ जुड़ जाते हो ना, तब आपके जीवन में कौन से बदलाव आते हैं, मैं उनके बारे में बात करना चाहता हूँ। मैंने स्वामी जी को जुलाई 2022 में गुरु के पद के ऊपर स्थापित कर लिया था और फिर मेरी ज़िंदगी में जो एक ये घटना हुई स्पाइन की अगेन, और उसमें से मैं बैठ पाया, वापस से स्वस्थ हो पाया ग्यारह ही दिन में। तो मुझे जो लगता है वो ये लगता है कि जब आप आपने किसी को गुरु मान लिया सच्चे दिल से, तो वो गुरु और उनका जो पूरा संप्रदाय है, उस संप्रदाय के अंदर हज़ारों संत, हज़ारों साधु, हज़ारों तपस्वी चले आ रहे हैं। जैसे एक पिता अपने पुत्र को मटीरियल वेल्थ दान में देता है जब विल में, वैसे ही एक साधु जो रहता है वो अपने शिष्य को, एक गुरु जो रहता है वो अपने शिष्य को स्पिरिचुअल वेल्थ देता है। और शायद इसी स्पिरिचुअल वेल्थ की वजह से आज मैं यहाँ पे आपके सामने हूँ और इतनी ख़राब कंडीशन के बावजूद मैं आज स्वस्थ हूँ।
Spiritual wealth is that mantra and वो ज्ञान।
correct, हाँ हाँ, ये ज्ञान वो रहता है जो आपको आपके संप्रदाय के साथ कनेक्ट करता है। एक ये अभी मैं कर्म के सिद्धांत की बात कर रहा हूँ यहाँ पे। भगवत गीता में श्री कृष्ण जी ने बहुत कर्म को एलाबरेट किया हुआ है कि कर्म का सिद्धांत कैसे काम करता है, क्यों करता है। एक गुरु के लिए जब एक गुरु अपने शिष्य को दीक्षा देता है ना, तब अपने शिष्य के सारे कर्म जो पिछले जन्म के होते हैं, उसके इस जन्म में उसने जो कुछ भी कर्म किए होते हैं वो अपने पास ले लेता है। कभी कभार हम जो भी पीड़ा भुगतते हैं, हम जो भी शारीरिक मानसिक पीड़ा भुगतते हैं ना, वो अपने कर्म की वजह से ही भुगतते हैं। तो ज़रूरी रहता है कि जब आप स्पिरिचुअल मार्ग के ऊपर आगे बढ़ रहे हो, तब आपके कर्म नल हो चुके हो, नलीफाई हो चुके हो, तभी आप अपने जीवन में बहुत सारी चीज़ें एक्सपीरियंस करना शुरू करोगे। अदरवाइज़ आपको बार बार बाधाएं आती रहेंगी। तो मुझे ये लगता है कि जब ये दीक्षा हुई और मैंने जब उनको गुरु मान ही लिया था, दीक्षा तो मेरे लिए एक ऐसी चीज़ थी कि हाँ, उन्होंने स्टैंप मार दिया कि हाँ, you are now into the sampradaya, but मैंने उनको पिछले साल से ही गुरु मान लिया था। तो जब मैंने मैंने उनको गुरु माना, तब उन्होंने कैसा ब्रह्मांड का एक खेल रचाया, पूरा दिव्य खेल, कि मेरे सारे कर्म उन्होंने ले लिए और इस वजह से शायद मैं बैठ पाया आज, और इसी वजह से शायद मैं स्वस्थ हो पाया। तो ये रहता है संप्रदाय का रोल एक साधक के जीवन में।
अच्छा भाई एक बात बताओ, भाई बोल सकते हैं ना?
हाँ बिल्कुल।
जैसे आपने बोला कि बहुत साल तक आपके गुरु नहीं थे, फिर आपने 2022 में उनको अपना गुरु बनाया, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि बहुत से लोग हैं जो जाने अनजाने में किसी भी बाबा, रैंडम बाबा को अपने गुरु बना लेते हैं और वो पाखंडी होते हैं, उनको दक्षिणा के तौर पे लूटते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक आम आदमी उसको कैसे परखे कि हाँ ये जेन्युइन है, लेजिट बाबा हैं, ये मेरे लिए कुछ अच्छा ही चाहते हैं?
एक चीज़ जो हमारे शास्त्रों में बताई गई है गुरु के बारे में, और मैं ये चीज़ अपने अनुभव के साथ कह सकता हूँ कि जब आपके जीवन में गुरु का प्रागट्य होना होगा ना, वो अपने आप हो जाएगा। शिष्य को कभी गुरु को ढूंढने नहीं जाना पड़ता। एक गुरु स्वयं अपने शिष्य का चयन करते हैं। ये सबसे बड़ा रहस्य माना जाता है। और आज की तारीख में जो हम पाखंड में फंस रहे हैं, अंधश्रद्धा में फंस रहे हैं ना, मैं सभी लोगों को एक ही एडवाइस देता हूँ, बार बार देता हूँ कि अगर आपके पास गुरु नहीं है तो शास्त्रों में ये बताया गया है कि आप स्वयं दक्षिणामूर्ति यानी कि महादेव को गुरु के पद के ऊपर स्थापित करके अपनी साधना के मार्ग के ऊपर आगे बढ़ सकते हो, क्योंकि महादेव ही वो डिवाइन एंटिटी है जिन्होंने सारे मंत्र दिए। तांत्रिक मंत्र से लेकर जितने भी मंत्र हमारे पास आज की तारीख में मौजूद हैं, वो सबसे पहले स्वयं दक्षिणामूर्ति महादेव के मुख में से निकले थे। तो महादेव को आदि गुरु कहा गया है। और इस वजह से अगर आपके पास आज की तारीख में आपको दिशा नहीं दिख रही, आपको गुरु नहीं मिल रहा, तो भटकने जाने की ज़रूरत नहीं है। शास्त्रों का सहारा लीजिए, दक्षिणामूर्ति महादेव को गुरु के पद के ऊपर स्थापित करके आप अपनी साधना आगे बढ़ाइए। जब एक समय आएगा जब आपका कर्म परिपक्व हो जाएगा, आपकी साधना परिपक्व हो जाएगी, तब आपको अगर मानव गुरु आपके जीवन में आने होंगे तो वो भौतिक देह में, अपने फिजिकल फॉर्म में वो आपके जीवन में आ ही जाएंगे। आपको ढूंढने जाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है।
और भाई मुझे एक बात बताओ, क्या जो मंत्र की हम बात कर रहे हैं, क्या वो हर किसी के लिए अलग-अलग मंत्र होता है कि क्या वो एस्ट्रोलॉजी पे डिपेंड करता है कि आपको इन देवता का मंत्र करना चाहिए या आपको इनका नहीं इनका मंत्र करना चाहिए, या कोई एक मंत्र है जो आप यूनिवर्सली प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी डेली लाइफ में?
जब आप साधना की बात करें तो आपको बहुत सारे फैक्टर्स में से गुजरना पड़ता है, बहुत सारे फिल्टर्स में से गुजरना पड़ता है। लेकिन जब आप भक्ति की बात करें तो भक्ति में आप कोई भी मंत्र की भक्ति कर सकते हो, कोई भी स्तोत्र का जाप कर सकते हो। लेकिन
साधना और भक्ति में क्या फ़र्क होता है?
साधना अगर बहुत ही सरल भाषा में बताऊं मैं तो एक प्रॉमिस है, देवता को दिया जाने वाला एक प्रॉमिस, एक वचन कि मैं आज से इतने दिनों तक, मान लो 40 दिन तक, 28 दिन तक, 21 दिन तक, इस समय पे बैठकर, इस आसन के ऊपर बैठकर आपकी इतनी माला जपूंगा, मैं इतने, इतना हवन में आहुतियाँ दूंगा और जब ये चालीस दिन की मेरी साधना पूर्ण होगी उस वक्त के ऊपर मैं ब्रह्मभोज कराऊंगा या फिर मैं किसी को ये दान दक्षिणा दूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा। ये बाकायदा संकल्प लिया जाता है साधना के दौरान। लेकिन भक्ति जो होती है वो आप कभी भी कर सकते हो।
वो तो अनकंडीशनल होती है।
आप आप रास्ते में जा रहे हो, ट्रैवलिंग कर रहे हो, आपको भगवान कृष्ण का ध्यान धरना है, उनका महामंत्र का ध्यान धरना है, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, तो ये आप पूरे दिन में कभी भी जप सकते हो। लेकिन अगर आपको साधना करनी है तो आपको एक कमिटमेंट के साथ देवता को प्रॉमिस देना पड़ेगा, एक वचन देना पड़ेगा कि इतने दिनों तक, इतने समय तक, इतनी माला मैं जपूंगा। आपका जो दूसरा दूसरा जो एक प्रश्न था कि अलग अलग होता है या क्या होता है लोगों के लिए मंत्र, तो जब आप साधना की बात करते हो, अकड़म चक्र से लेकर बहुत सारी ऐसी विधियां दी गई हैं जहाँ पे आपको साधक जो रहता है उनके उनका जो जन्म नक्षत्र रहता है वो कौन से नक्षत्र में बॉर्न हुआ है, ये सारी चीज़ों से लेकर साधक की प्रकृति क्या है। हमारे पंच महाभूत जो हैं, जल, वायु, आकाश, अग्नि और पृथ्वी, इसके मुताबिक हमारा साधना का एक आ, स्वभाव रहता है। और जब ये दोनों मिल जाते हैं और अगर मित्र वर्ग के मंत्र हो, दो अलग अलग वर्ग माने जाते हैं जिसके बारे में मैं डीप में नहीं जाऊंगा ज़्यादा, ऊपर से ऊपर से बता रहा हूँ। एक होता है आपके नाम के मुताबिक मित्र वर्ग के मंत्र, मित्र श्रेणी के मंत्र, और एक होता है शत्रु वर्ग के मंत्र, शत्रु श्रेणी। अगर आप मित्र वर्ग के मंत्रों का जाप कर रहे हो, आपके नाम के मुताबिक जो चीज़ डिसाइड करी जाती है, और ये यही कर पाते हैं जिन्होंने आइदर शास्त्रों का अभ्यास किया है अथवा जिनके गुरु है जो सिद्ध है स्वयं। ऐसे नहीं कि सिर्फ आजकल की तारीख में जो देखने को मिलते हैं गुरु, ऐसे गुरुओं की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। जो सिद्ध गुरु होते हैं उनके द्वारा जो मंत्र दिए जाते हैं वो स्पेसिफिकली जन्म नक्षत्र के मुताबिक, अकड़म चक्र के मुताबिक मित्र वर्ग और शत्रु वर्ग को देख के दिया जाता है। अगर आप मित्र वर्ग वाले मंत्र का जाप करोगे आपके प्रकृति के अनुसार तो आपको उसका हंड्रेड परसेंट फल मिलेगा। अगर आप शत्रु वर्ग के मंत्र का जाप करोगे तो आपको नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा। तो ये सारी चीज़ें प्री डिसाइडेड रहती है जब आप साधना के मार्ग के ऊपर आगे बढ़ रहे हो। लेकिन साथ साथ एक सत्य ये भी है कि अगर आपके चित्त में, अगर आपके मन में किसी देवता के प्रति या देवी के प्रति भाव उमड़ रहा है अगर आप उनको अपना इष्ट मान ही चुके हो, उनके सामने खड़े रहने मात्र से ही अगर आपके हृदय में भाव आ जाता है, आपके आंखों में आंसू आ जाते हैं, तो उनका कोई भी मंत्र आप जाप करो वो सिद्ध होगा ही होगा। सारी चीज़ें अल्टीमेटली जाकर अटकती है आस्था के ऊपर, श्रद्धा के ऊपर। अगर आपका मंत्र आप जितना भी जाप कर रहे हो लेकिन आपके हृदय में आस्था नहीं है, श्रद्धा नहीं है, तो वो कितना भी जाप कर लो आप, सवा लाख कर लो या चौबीस लाख कर लो, उसका आपको असर या फल नहीं मिलेगा।
साधना से मुझे याद आ रहा है, आपने बताया कि आपने काशी में भी साधना की थी, रात में तीन बजे जाकर आप ऑफ कैमरा बात कर रहे थे। तो मैं अब काशी की बात करना चाह रहा हूँ, one of the most spiritual places in the country, Kedarnath भी उनमें से एक है। तो काशी की मिरेकल्स के बारे में बताओ, और आपने वो रात में तीन बजे ही क्यों साधना की, आपने क्या चमत्कार देखे उसके बाद, वो भी मुझे बताओ।
मैं इसलिए चमत्कार की बात करने में थोड़ा हिचकिचाता हूँ क्योंकि लोग फिर पाखंड में जाते हैं और कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आपको अनुभव से ही पता चले तो अच्छा है। तो आपने जो प्रश्न पूछा कि काशी विश्वनाथ ही क्यों, आज की तारीख में हमारे यहाँ पे भारतवर्ष में जो दो ज्योतिर्लिंग सबसे ज़्यादा शक्तिशाली माने जाते हैं, जहाँ पे ऊर्जा, दिव्य ऊर्जा आज भी विद्यमान है, वो है काशी विश्वनाथ और केदारनाथ। ये दोनों जगह पे आप अगर जाओगे, जब मैं पहली बार गया सोमवार को, मंडे था और मैं संडे को पहुंचा था वाराणसी फ़्लाइट के थ्रू, रात को लेट नाइट पहुंचा, सुबह जल्दी उठकर मैं साढ़े तीन बजे की वहाँ पे वो लाइन लग जाती है, तो मैं सुबह की आरती के लिए, मंगला आरती के लिए मैं वहाँ पे लाइन में लग चुका था ढाई बजे से, क्योंकि सोमवार को भक्तों की भीड़ ज़्यादा रहती है क्योंकि महादेव का वो डे माना जाता है, महादेव का वार माना जाता है। तो ढाई बजे से मैं लाइन में लग चुका था, ढाई पौने तीन बजे से। शायद एक डेढ़ घंटे के बाद मेरी बारी आई दर्शन करने की और when I saw the Jyotirlinga ना, तब फॉर्चुनेटली मेरी किस्मत ये भी थी कि मुझे ज्योतिर्लिंग का स्पर्श करने का मौका मिला और सडनली आंखों में से इतने ज़्यादा आंसू निकलने लगे। शास्त्रोक्त भाषा में ये कहा जाता है कि अगर आप भक्ति के दौरान या फिर आप किसी का दर्शन कर रहे हो, उसके दौरान अगर आपकी आंखों में से आंसू निकल रहे हैं ना, तो आपका एक कनेक्शन एस्टाब्लिश हुआ होता है देवता के साथ, और वो चीज़ आपके आत्मशुद्धिकरण का भी काम करती है। जब भी आपकी आंखों में से आंसू निकलते हैं भक्ति के दौरान, वर्शिपिंग के दौरान, तभी आपको मान लेना चाहिए कि आपका चित्त जो है, आपका जो अंतःकरण है, आपकी जो अंतरात्मा है, वो शुद्ध हो रही है। तो जैसे ही मैंने स्पर्श किया भगवान के ज्योतिर्लिंग का, I don't know क्या एक वो दिव्य ऊर्जा मैं उस शब्दों में कैसे बयां कर पाऊँ, मुझे नहीं, मुझे नहीं आता वो चीज़ अनफॉर्चुनेटली। लेकिन एक ही चीज़ मैं बोल सकता हूँ, पूरे भारत में मैंने भ्रमण किया है, साउथ इंडिया से लेकर इवन श्रीलंका तक मैं गया हूँ फील्ड रिसर्च के लिए। बहुत सारे मंदिर देखे हुए हैं, बहुत सारे मैंने भगवान के स्वरूपों के दर्शन किए हुए हैं। एक काशी विश्वनाथ और एक बद्रिका आश्रम, ये जो हमारे पीछे एक फ्रेम हमें दिख रही है, उनमें जो भगवान है वो है स्वयं भगवान श्री हरि, जो महाविष्णु का ही दूसरा एक नाम माना जाता है। ये दो जगह ही ऐसी है जहाँ पे मैंने आज तक बहुत ही ज़्यादा इंटेंस एनर्जी का एहसास किया है। और वाराणसी था तो मैंने ये तय किया था कि मैं रात को जाऊंगा अपनी साधना के लिए, माँ की उपासना के लिए। तो मणिकर्णिका घाट से लेकर वहाँ पे बहुत सारे घाट, दशाश्वमेध घाट, ललिता घाट, दुर्गा घाट वगैरह वगैरह, अस्सी घाट। तो बचपन से सुना था कि मणिकर्णिका घाट के ऊपर चिताएं जलती ही रहती है 24 घंटे, कभी नहीं अटकती, कभी नहीं रुकती। कुछ चिता ऐसी होती हो, ऐसी होती है जहाँ पे उनके रिलेटिव्स भी नहीं होते, लोग आके सिर्फ छोड़ जाते हैं और वो अपने आप लोग जला देते हैं चिता को। भाई, शमशान एक ऐसी जगह है जहाँ पे आपको अपना परम सत्य दिख जाता है। अल्टीमेटली हम सबको वहीं जाना है। और जब आप शमशान का दर्शन करते हो, वहाँ पे साधना करते हो, वहाँ पे कोई आडंबर नहीं होता,
आडंबर मतलब?
कोई पाखंड नहीं होता। आप पूरे दुनिया के सामने एक चेहरा लगाकर घूम सकते हो, एक मास्क लगाकर घूम सकते हो, लेकिन शमशान में कोई मास्क नहीं होता। वहाँ पे सारी चीज़ें नग्न हो जाती है। क्यों अघोरी से लेकर नागा बाबा जी से लेकर बहुत सारे जो संत महात्मा हैं, तांत्रिक है, वो क्यों शमशान को ही साधना स्थली के लिए पसंद करते हैं, साधना स्थल के लिए पसंद करते हैं? उसके पीछे का कारण भी यही है। बहुत बार जब आप शमशान में जाते हो तब आपको ये एहसास हो जाता है कि जितना भी मेरे आसपास मैंने क्रिएट करा हुआ है वो सभी मोहमाया है। तो जब I went there and I did my sadhana, तब वो ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल रही। उसकी जो चीज़ें थी उसके बारे में मैं थोड़ा नहीं कभी पता था, क्योंकि थोड़ा उसका वो एक नियम आ जाता है कि क्या हुआ कैसे हुआ, लेकिन ऑफ कैमरा जो चीज़ें हमने बात करी, ऑन कैमरा कुछ नहीं बोल सकता मैं उसके बारे में।
ओके, आप आप एक स्वामी जी के बारे में बता रहे थे जो आप कह रहे थे कि एट थाउजेंड करोड़ की उनकी नेटवर्थ है, बट then उन्होंने
वो ही है ओम स्वामी।
वो उन्हीं की बात, तो मैं जानना चाहता हूँ कि इन्होंने वो गिव अप क्यों करा और वो सब ऐसे उन्होंने आ, मतलब चैरिटी में क्यों दे दिया, फिर ऐसा क्यों किया था फिर ऐसा?
जी ओके। तो आ, ओम स्वामी जी एक ऐसा नाम है जो एक चेतना है बेसिकली। वो एक, मैं उनको इंसान नहीं मानता, महानुभाव भी नहीं मानता, ही इज़ अ दिव्य चेतना। सौ सालों में एक बार ऐसी चेतनाएं, ऐसी आत्माएं पृथ्वी के ऊपर, अर्थ के ऊपर जन्म लेती है, भूलोक के ऊपर। सात साल की उम्र में उन्होंने सबसे पहली बार अपने स्वप्न में भगवान के दर्शन किए थे और तब से उन्हें ये इच्छा थी उनके हृदय में कि अब मुझे भगवान का वास्तविक स्वरूप में, भौतिक स्वरूप में, फिजिकल फॉर्म में साक्षात्कार करना है। ग्यारह साल की उम्र में शुभम, उन्होंने एस्ट्रोलॉजी में वो महारत हासिल कर ली थी। He was an expert, not even not even in teenage. ग्यारह साल का आप एज सोच लो, उनके घर के बाहर लोगों की लाइन लगती थी और एक बार उनके मुख में से किसी के लिए उनकी कुंडली देखकर जो चीज़ निकल गई वो सत्य साबित होकर ही रहती थी।
ग्यारह साल तो बहुत छोटी उम्र होती है, बहुत छोटी।
और उस साल को जो, जो एस्ट्रोलॉजी है ना भाई, वो it is complete mathematics, mathematics और साइंस। अगर आप इन दोनों में माहिर हो तो आप अच्छे से अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन सकते हो। तो उस उम्र में 11 साल में उन्होंने मैथमेटिक्स ये सारी चीज़ें करके एस्ट्रोलॉजी में महारत हासिल कर ली थी। 15 साल की उम्र में he was an expert in share market trading.
पंद्रह साल की उम्र?
15 साल की उम्र में।
इस उम्र में तो हम शायद बेब्लेड चला रहे थे, हम तो <laughs> एस्ट्रोलॉजी का तो वर्ड का ही मतलब नहीं पता होता था कि होता क्या।
मुझे तो अब उस उम्र की बात छोड़ो, मुझे इस उम्र में भी, आज की तारीख में भी शेयर मार्केट क्या होता है मुझे कुछ नहीं पता।
नहीं पता हमें।
I am I am totally unaware about it. तो पंद्रह साल की उम्र में उन्होंने ये सारी चीज़ें करी और अपना खुद सारा खर्चा वर्चा सब वही अपने आप से उठाते थे। उनका नाम पूर्वाश्रम में अमित शर्मा था। और 20 साल की उम्र में उन्होंने अपनी कंपनी एस्टाब्लिश कर दी थी सीईओ के तौर पर। आईटी कंपनी थी उनकी। तभी उन्होंने ये डिसाइड कर लिया था। और अच्छा, ये जो जर्नी थी सात साल से लेकर बीस साल तक, इस टाइम के दौरान उनकी साधना तो चालू ही थी। ऐसे ऐसे किस्से उनके संस्मरण जो है, उनकी किताब है इफ़ ट्रूथ बी टोल्ड, वो उनका पूरा मेमोयर है इंग्लिश में, हिंदी में भी अवेलेबल है। तो उनमें पूरा दिया गया है कि रात रात भर उनकी साधना चलती थी, सुबह वो यज्ञ करते थे और फिर बाद में स्कूल चले जाते थे। पूरे दिन में बहुत ही कम घंटे सोना और ऐसी सारी सारी चीज़ें बहुत ही कम उम्र में उन्होंने करी थी। 20 साल की उम्र में उन्होंने ये तय कर लिया कि मैं ये साधना कर रहा हूँ सारी चीज़ें, लेकिन सीईओ के तौर पर और ये सारी जिम्मेदारियों को उठाते उठाते मैं ध्यान नहीं दे पा रहा हूँ। अब मुझे अपने आप को माँ की साधना में, माँ के स्वरूप में लीन हो जाना है मुझे। और उस वक्त पे उन्होंने ये डिसाइड कर लिया कि मैं 30 साल की एज तक, यानी कि आने वाले 10 साल में संसार का त्याग कर दूंगा, लेकिन त्याग करने से पहले अपना एक ऐसा एम्पायर खड़ा करूँगा कि लोगों को संन्यास धर्म का वास्तविक अर्थ पता चले। संन्यास ये नहीं है कि अपने पास कुछ नहीं हो और वो छोड़कर संत बन जाए, साधु बन जाए।
सही कह रहे हो।
छोड़ने के लिए जब आपके पास बहुत सारी संपत्ति हो, बहुत कुछ हो, तब अगर आप संन्यास धारण करें तो वो वास्तव में वैराग्य बोला जाता है, उनको त्याग बोला जाता है। और तब उन्होंने 30 साल की उम्र में सिर्फ एक मेल डालकर वो वाराणसी चले आए। अपनी सारी संपत्ति दान में दे दी, अपनी कंपनी तक का कुछ नहीं रखा अपने पास, एक भगवा कपड़ा धारण करके वो वाराणसी चले आए। और ये जो घटना हुई थी वो 2010 में हुई थी, जब उन्होंने संन्यास लिया। और फिर उन्हें नागा बाबा मिले। नागा बाबा हमारे भारत के तंत्र सम्राट माने जाते हैं। तो आ, उनके पास से उनको उदासीन संप्रदाय की जिसके बारे में हमने पहले बात करी, उनकी उनको दीक्षा मिली। और फिर बाद में उन्होंने हिमालय जाकर माँ की कड़ी तपस्या की, माँ की साधना की। थर्टीन्थ फरवरी 2011 इस दिन के ऊपर सुबह पाँच बजे, पौने पाँच पाँच बजे उनको माँ के दर्शन हुए फिजिकल फॉर्म में, अपनी कुटीर में, फिजिकल फॉर्म में।
फिजिकल फॉर्म में।
बहुत ही सुंदर वर्णन है शुभम। अगर आप किताब पढ़ोगे, वो इंग्लिश में छोटी सी किताब, एकदम बहुत बड़ी किताब नहीं है तो टाइम भी नहीं लगेगा। उसमें जो वर्णन दिया गया है ना, आज की तारीख में मैंने शायद वो वर्णन पंद्रह बार बीस बार पढ़ लिया होगा। जब भी मैं वो पढ़ता हूँ ना, माँ के साक्षात्कार का वर्णन पूरा, मैं रो मैं रो रो ही पढ़ता हूँ। मैं मेरे पूरा मेरा चित्त जो है, मेरा जो मन है वो शून्य मनस्क हो जाता है और सिर्फ आंखों में से आंसू निकलने लगता है। और ये घटना के बाद उन्होंने दर्शन किए भगवान श्री कृष्ण के, क्योंकि उनको ये एक जिज्ञासा थी, ये किताब में लिखा हुआ है कि माँ प्रकट हुई तो श्री कृष्ण जी, अगर मैंने उनकी भी साधना की तो मैं उनके भी दर्शन करना चाहता हूँ। क्योंकि उन्होंने अपने संन्यास काल के दौरान अपने गुरु के पास से दो चीज़ें ग्रहण, सबसे ज़्यादा बहुत सारी चीज़ें करी थी, लेकिन जो दो चीज़ के ऊपर इम्पोर्टेंस उन्होंने दिया वो था ललिता सहस्त्र नाम और दूसरा था श्रीमद् भगवत गीता। उनके गुरु ने कहा था कि बेटा ये दोनों चीज़ें आपको कंठस्थ कर लेनी है, ग्रहण कर लेनी है। इस वजह से उनको भगवान कृष्ण के प्रति प्रति भी बहुत ज़्यादा लगाव है आज की तारीख में, और माँ के प्रति भी उतना ही लगाव है। और अल्टीमेटली हम देखने जाए तो वास्तव में परमात्मा का जो एक स्वरूप है वो ना तो प्रकृति ना तो पुरुष, ये तो हमारा डिवाइड किया हुआ है, वो सारी चीज़, सारी कुछ चीज़ एक ही है बेसिकली। क्योंकि ललिता सहस्त्र नाम में ये बताया गया है कि ध्यान ध्यात्री ध्येय रूपा धर्मा धर्म विवर्जिता, और दूसरा एक श्लोक में कहा गया है यज्ञ प्रिया यज्ञ कर्त्री यजमान स्वरूपिणी।
जिसका अर्थ ये है, जब आप यज्ञ करते हो, यज्ञ प्रिया जो यज्ञ है वो भी माँ है, यज्ञ कर्त्री जो यज्ञ कर रहा है वो भी माँ है, यजमान स्वरूपिणी जो यजमान है, जो यज्ञ करा रहा है पुरोहित, वो भी माँ ही है। ध्यान ध्यात्री ध्येय रूपा, जो दूसरा श्लोक मैंने बताया, जो ध्यान है हमारा, जो हम मेडिटेशन में बैठते हैं वो भी माँ है। ध्यात्री, हम जिसका ध्यान कर रहे हैं वो भी माँ है। ध्येय रूपा, हमारा जो ध्येय है ध्यान करने का, वो भी माँ ही है। कुछ अलग नहीं है, सारे स्वरूप एक ही है। चाहे हम कृष्ण की बात करें, चाहे महादेव की बात करें, महालक्ष्मी की बात करें, महासरस्वती की बात करें, महागणपति की बात करें, लेकिन हमारे प्रकृति के अनुसार, हमारे स्वभाव के अनुसार उन्हें अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड करा गया है।
उन्होंने ये डिस्क्राइब किया है कि जो उन्हें जो उन्हें दिखा था वो कैसा था, जैसे माता जी का जो रूप कहते हैं वो वैसा ही है जैसा है या फिर कुछ अलग था, तो, तो वो थोड़ा बताओ।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल डिस्क्राइब किया।
कृष्ण जी का भी बताओ कैसा उन्होंने डिस्क्राइब किया हुआ।
ओके, uh, मैं अपने मैं अपने आप को बिल्कुल लायक नहीं समझता कि मैं इसे डिस्क्राइब कर पाऊँ, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगा। uh, उन्होंने काफ़ी बार इस चीज़ का वर्णन अपने डिस्कोर्स में भी किया है कि माँ के जिस स्वरूप को मैंने विजुलाइज करके उनकी साधना की थी ना, जब माँ प्रकट हुई तब वो स्वरूप एकदम विपरीत था, क्योंकि वे माँ से सतत कहते रहते थे, कंटिन्यूसली कहते रहते थे, उनको बार बार उनकी विनती यही रहती थी कि माँ अब जब भी प्रकट हो अपने वास्तविक स्वरूप में प्रकट होना, आप ऐसे कोई स्वरूप में प्रकट ना होना जो आज के संसार के द्वारा दिया गया है, आज के लोगों के द्वारा दिया गया है। मुझे आपका मुझे आपके वास्तविक स्वरूप का दर्शन करना है, ना कि मैंने जो फोटो फ्रेम में देखा हुआ है या फिर कहीं पे और देखा हुआ हो शास्त्रों में वगैरह, फोटो के थ्रू, पिक्चर्स के थ्रू, मुझे उन वो स्वरूपों के दर्शन नहीं करने। तो आ, हमारे जो एक शास्त्र है या फिर हमारी जो फ़ोटो फ्रेम्स वगैरह रहती है, पिक्चर्स वगैरह, उसमें माँ का एक पूरा आभूषणों के साथ एक दिव्य स्वरूप, भव्याति भव्य, एक उनको सिंहासन के ऊपर, शेर के ऊपर बैठा हुआ दे, देखने को मिलता है माँ का स्वरूप।
शेर के ऊपर।
और जब उनको माँ के दर्शन हुए, वो जो स्वरूप था वो इतना दिव्याति दिव्य था। माँ माँ ने स्वयं उनके स्वामी जी को अपने गोद में खिलाया था, ये पूरा वर्णन आता है उस। और एकदम सादगीपूर्ण स्वरूप, कोई आभूषण नहीं, कुछ नहीं। मैं अपने आप को लायक नहीं समझता, इसलिए इसके बारे में और ज़्यादा मैं I don't think so कि मुझे मैं जस्टिफाई कर पाऊँगा उनके ये वर्णन को। लेकिन उनका जो उन पूरी बात करी है ना, माँ ने जैसे उनको बुलाया, जब माँ प्रकट हुई तब माँ ने उनको उनको ये कहकर बुलाया, आयो जी आयो जी, सर्वानंद बाबा आयो जी। ये जो उनका अनुभव था, और माँ ने जिस ममता के साथ उनको अपने पास बुलाया, उनको अपने गोद में खिलाया। बुक में वर्णन आता है कि स्वामी जी को बाद में अनंत कोटि ब्रह्मांड के दर्शन हुए माँ की गोद में, जो सारे हम आज की तारीख में पैरेलल यूनिवर्स, मल्टीवर्स जिन्हें कहा जाता है, वो सब कुछ माँ के अंदर जो समाया हुआ है, वह सुबह पाँच बजे उनको अनंत कोटि ब्रह्मांड के दर्शन हुए, यानी कि करोड़ों ब्रह्मांड के उनको दर्शन हुए, जहाँ पे उन्होंने अपने आप को ब्रह्मांड में यात्रा करते हुए पाया।
अच्छा,
उन्होंने देखा है, वो महसूस किया, मतलब वो
अपने पूरा फिजिकल फॉर्म में।
तो मतलब पैरेलल यूनिवर्स होते हैं, मल्टीवर्स।
मल्टीवर्स।
बिल्कुल। और ये तो हमारे यहाँ पे कहानी भी है एक, अगर हम बात करें कि आपको शायद पता होगा, रामायण काल में जब हनुमान जी एक की कहानी आती है, वो पाताल लोक में जाते हैं और उन्हें अलग-अलग अंगूठी मिलती है, तब उनको बलि राजा आकर कहते हैं कि आप पहली बार नहीं आए हो, अलग-अलग ब्रह्मांड में से अलग-अलग हनुमान जी आते रहते हैं और अपनी अंगूठी खोजने के लिए, राम जी की अंगूठी खोजने के लिए।
करेक्ट। कई सारी अंगूठियां मिलती हैं।
और तब जाकर हनुमान जी को एहसास हुआ कि मैं सिर्फ अकेला नहीं हूँ और ये सिर्फ अकेला ब्रह्मांड नहीं है। तो हमारे शास्त्रों में ऑलरेडी ये कथाएं दी गई हैं।
अच्छा, जो हमें वर्जन पता था वो ये था कि इट्स ऑल साइक्लिक, कि हनुमान जी बार बार फिर से सतयुग में हनुमान जी आते हैं, मतलब पर आपने नया बताया कि अलग अलग ब्रह्मांड के अलग अलग हनुमान जी आते हैं।
लेकिन इस अलग अलग ब्रह्मांड के साथ पाताल लोक एक ही है।
नहीं नहीं नहीं, ये जो चीज़ है ना, एक चीज़ मैं सबसे पहले आपके ऊपर आता हूँ। आपने जो कहा कि मूल कथा जो है वो इसी यही प्रकार की है कि जब हनुमान जी वो एक राम जी ने अपना उनका देहांत होने वाला था, उनका निर्वाण होने वाला था और वह सरयू सरयू नदी में महासमाधि लेने वाले थे, वैकुंठ में जाने वाले थे।
हम्म।
लेकिन उनको पता था कि अगर हनुमान जी को पता चला कि मैं यहाँ से भूलोक के ऊपर से भूलोक को त्याग करने वाला हूँ, तो वो मुझे कभी त्याग नहीं करने देंगे, या फिर वो ज़िद करेंगे कि वो भी मेरे साथ चले। जबकि हनुमान जी को चिरंजीवी होने का वरदान था और चिरंजीवी होने की वजह से उनको लोक कल्याण का कार्य करना था। आज की तारीख में भी हमारे भूलोक की अगर हम बात करें तो हनुमान जी, भैरव बाबा, चामुंडा माँ, ये स्वरूप ऐसे हैं जो सबसे नज़दीक पाए जाते हैं। अगर आप उनकी साधनाएं करें, अगर आप उनको पूजने का प्रयत्न करें तो आप जल्दी से कनेक्ट हो पाते हैं उनसे। तो इस वजह से राम जी को ये लगा कि आ, कुछ करना पड़ेगा, एक डिवाइन प्ले खेलना पड़ेगा यहाँ पे। तो उन्होंने अपनी अंगूठी आ, डाल दी नीचे, एक वहाँ पे कुछ आ, क्रैक था, दरार थी, और उसमें डालकर उन्होंने हनुमान जी से कहा कि मेरी अंगूठी आप लेकर आओ।
क्रैक।
हनुमान जी गए, वहाँ पे पाताल लोक में बहुत सारी अंगूठियाँ गिरी हुई थी। आ, उनको दुविधा हुई कि इसमें से राम जी की अंगूठी कौन सी है, क्योंकि सारी अंगूठी राम जी की थी। तब बलि राजा प्रकट होते हैं उनके सामने और वो कहते हैं, क्योंकि बलि राजा जो है वो पाताल लोक के राजा हैं। उनको जब वामन अवतार महाविष्णु के जो पांचवें अवतार थे, फर्स्ट एवर ह्यूमन फॉर्म महाविष्णु के, उनके द्वारा जो एक तीन कदम के अंदर उनको पूरा तीन लोक कवर कर लिए थे और राजा बलि को उन उन्होंने भेज दिया था पाताल लोक में, और तब से वो पाताल लोक के ही राजा है। तब जाकर बलि जी उनको आकर मिलते हैं हनुमान हनुमान जी से और उनको बताते ये रहस्य कि वास्तव में आप पहले ऐसे इंसान, आप पहले ऐसे हनुमान जी नहीं हो जो यहाँ पे राम जी की अंगूठी ढूंढने के लिए आए हो। आपके अलावा भी अलग-अलग ब्रह्मांडों में से हनुमान जी आते रहते हैं और इस वास्तविकता से रूबरू होते रहते हैं कि राम जी वास्तव में वैकुंठ जाने वाले हैं और इस रीज़न से, इस वजह से, इस कारण से उन्होंने आपको पाताल लोक में भेजा है।
तो ये टाइम ट्रैवल ही हो गया एक तरीके से कि वो एक जगह उसी में अलग अलग ब्रह्मांडों से उस जगह ही आ रहे हैं जहाँ पे सारी अंगूठियाँ इकट्ठी हैं।
बिल्कुल, टाइम ट्रैवल की एक दो
तो टाइम ट्रैवल भी पॉसिबल है I think.
एक घटना दी गई है हमारे शास्त्रों में टाइम ट्रैवल की। आ, राजा ककुदमी नाम से एक राजा थे और उनकी एक बेटी थी रेवती, और राजा ककुदमी को एक भी ऐसा कुंवर नहीं मिल रहा था, राजकुंवर अपनी बेटी के लिए, जो उनके साथ विवाह कर पाए। उनको जो भी राजकुंवर उनके पास आते थे, जो प्रिंस रहते उनके पास आते थे, वो सब के सब उनसे विवाह करने लायक नहीं थे। तो राजा ककुदमी को बहुत चिंता हो रही थी कि क्या करें, मेरी बेटी की उम्र होती जा रही है, अगर मैंने विवाह नहीं कराया तो पूरी ज़िंदगी कंवारी रहकर गुजारेगी। तो उन्होंने अपने इस समस्या के निराकरण के लिए वे गए ब्रह्मलोक में, यानी कि ब्रह्मा जी के पास, जो हमारे सृजन करता है, सृजनहार है। तो ब्रह्मा जी के पास जाकर उन्होंने जब वे गए तब दरबार में उन्होंने देखा कि वहाँ पे एक कार्यक्रम चल रहा था वहाँ पे, और थोड़ी ही क्षण बीती होगी और वो कार्यक्रम का की पूर्णाहुति हुई। पूर्णाहुति के बाद ब्रह्मा जी ने बुलाया राजा ककुदमी को और कहा कि आप किस समस्या के लिए मेरे पास आए हो। तब राजा ककुदमी ने कहा कि मेरी बेटी को मेरे साथ मैं लेकर आया हूँ, आप उनके विवाह के लिए मुझे कोई ऐसा योग्य राजकुंवर बताइए जिनके साथ मैं रेवती का विवाह करा पाऊँ। तब ब्रह्मा जी मंद मंद मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि आप जब तक यहाँ संगीत कला का एक कार्यक्रम चल रहा था उस वक्त में पृथ्वी के ऊपर अनेक युग बीत चुके हैं, असंख्य युग बीत चुके हैं। अभी वहाँ पे सातवें मनवंतर का एक द्वापर युग चल रहा है, सातवें या छठा मनवंतर, मुझे एग्जैक्टली अब फिगर याद नहीं आ रहा। तो उस द्वापर युग के अंदर भगवान कृष्ण के जो भाई हैं बलराम, उनका जन्म हो चुका है। आप उनके पास जाइए रेवती का हाथ वही ग्रहण करेंगे, रेवती के साथ वही विवाह करेंगे। और इतने समय के दौरान आपके सारे जो रिलेटिव्स हैं, आपके सा-, सारे जो स्वजन हैं वो अब नहीं रहे, उनका अलग-अलग, अ, अलग-अलग आत्माएं अलग-अलग स्वरूपों में जन्म ले चुकी है। आप जब तक पृथ्वी पर पहुंचेंगे तब तक सब कुछ बदल चुका होगा। और वैसा ही हुआ, राजा ककुदमी पृथ्वी पर आए भूलोक के ऊपर और उन्होंने बलराम जी के पास गए। सारी चीज़ें हमारे जो शास्त्रों में वर्णन दिया गया है वो ये है कि उस वक्त जब राजा ककुदमी और रेवती आए पृथ्वी के ऊपर, उनकी जो हाइट थी वो बहुत बड़ी थी और बलराम जी की जो हाइट थी, कृष्ण की जी जो हाइट थी वो छोटी थी, क्योंकि ये कहा जाता है कि सतयुग में ज़्यादा हाइटेड लोग थे, त्रेता में हाइट कम हुई, द्वापर में उससे भी कम हुई और अभी कलयुग में उससे भी ज़्यादा कम हो चुकी है। तो इस वजह से उन्होंने श्री कृष्ण और बलराम जी को विनती की कि हमारी जो ये एक ऊंचाई है वो आप कम कर दीजिए ताकि हम भी एक रेवती भी आपके साथ एक विवाह जीवन संपूर्ण कर सके और मैं बाद में हिमालय जाकर अपनी साधना पूर्ण कर सकूं। तो ये कथा हमारे शास्त्रों में दी गई है। और फिर जाकर रेवती का विवाह हुआ बलराम जी के साथ और ये टाइम ट्रैवलिंग का पूरा एक इंसिडेंट वहाँ पे हमें मिलता है।
वाह, एक तरीके से सारी चीज़ें हैं हमारे सनातन धर्म में पहले से ही, जो कि हम वेस्टर्न कल्चर से सुनते आए हैं, वो ऑलरेडी है ही।
बिल्कुल।
अच्छा, अभी यज्ञ की बात हो रही थी कि यज्ञ करते हैं सब, आज के भी ज़माने में देखें तो लोग करते हैं, बट आजकल लोगों को ये लगता है कि क्या फ़ायदा होता है उससे, क्यों ही करना, मतलब बहुत ज़्यादा सोचते हैं। तो मैं थोड़ा आपसे पूछना चाह रहा हूँ इस बारे में कि क्योंकि ये इतने टाइम से चलता हुआ आ रहा है और लोगों को लगता है कि इसका असर होता है नहीं होता, तो थोड़ा इस बारे में बताओ कि कितना ज़रूरी है यज्ञ।
भगवत गीता में कहा गया है भगवान श्री कृष्ण के द्वारा, अहम वैश्वानरो भूत्वा प्राणिनाम देहमाश्रितः। भगवान कहते हैं कि मैं ही अर्जुन, हे कौन्तेय, मैं ही सभी इंसान के अंदर, सभी मानव के अंदर, सभी मनुष्य के अंदर जठराग्नि होती है, जो एक डाइजेस्टिव पावर रहता है, वो जो शास्त्रों में उसे नाम दिया गया है वो कहा गया है वैश्वानर, जठराग्नि। वो जो है, जैसे हम भाई हर रोज़ खाना खाते हैं ना, वास्तव में हम आहुति ही दे रहे हैं, लेकिन वो आहुति जठराग्नि में जा रही, क्योंकि साइंस ये प्रूव कर चुका है, ये साबित कर चुका है कि आपकी जठराग्नि में जो एसिड है वो बहुत ही ज़्यादा जलद है, बहुत ही ज़्यादा सांद्र एसिड है वो। तो उसको संज्ञा दी गई है यज्ञ के अग्नि की, जठर अग्नि। जठर में जो अग्नि विराजमान है, विद्यमान है, उसे कहा जाता है जठराग्नि। तो यज्ञ का महत्व क्या है, इस चीज़ के लिए मैं इस उदाहरण का उपयोग करता हूँ काफ़ी बार।
जब भी आप एक निवाला लेते हो तब आप वास्तव में अपनी जठराग्नि के स्वरूप में जो यज्ञ प्रज्वलित है, जो आपके फिजिकल बॉडी को इवॉल्व करता है। अगर आप खाना नहीं खाओगे आपका बॉडी नहीं बढ़ेगा। जब बच्चा छोटा होता है तब उसे खाना खिलाने से लेकर बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, क्योंकि खाना जो है it acts, it works like हवन सामग्री, it works like हविष्य सामग्री। जो हम यज्ञ में आहुति देते हैं उसमें जो हम चरु का उपयोग करते हैं वो उसे कहा जाता है हवन सामग्री। तो जैसे हम यज्ञ में कुछ डालते हैं, क्यों मैं ये उदाहरण दे रहा हूँ, अगर हम खाना खा रहे हैं और उस खाने से हमारा बॉडी इवॉल्व हो रहा है, हमारा माइंड इवॉल्व हो रहा है, हम ज़्यादा समझदार होते जाते हैं, समय जैसे जैसे साल आगे बढ़ते जाते हैं, जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ती जाती है, वैसे ही एक यज्ञ जो होता है वो वास्तव में देवता के साथ कनेक्ट करने का एक माध्यम होता है। जब आप यज्ञ में कोई आहुति देते हो तब उस आहुति के माध्यम से आप किसी भी एनर्जी को टैप कर सकते हो, उनका आह्वान कर सकते हो। प्राचीन काल में ये एक मेथड थी। आपको पता है हम हर बार यज्ञ के जो हमारे मंत्र रहते हैं उसके आखिर में स्वाहा कहते हैं।
हम्म, करेक्ट,
वो स्वाहा वास्तव में भगवान अग्नि की पत्नी का नाम है।
अच्छा।
भगवान अग्नि की दो पत्नी थी, स्वाहा और स्वधा। प्राचीन काल में भगवान अग्नि की पत्नी को ये उत्तरदायित्व सौंपा गया था, ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी कि यज्ञ में जो आहुति दी जा रही है उसको लेकर आपको देवताओं के पास जाना है, क्योंकि उस समय पे देवता वास्तव में हमारे भूलोक के ऊपर विचरण करते थे फिजिकल फॉर्म में। तो आज की तारीख में तो हम अग्नि में स्वाहा करते हैं ना सारे सामग्री को। उस वक्त पे जो अग्नि की पत्नी थी, धर्मपत्नी जी, अर्धांगिनी, स्वाहा स्वयं अलग अलग देवताओं के पास उनका टैक्स लेकर जाती थी। समझ ली समझ लीजिए कि यज्ञ वर्क्स लाइक टैक्स। प्राचीन काल से यही सिस्टम चलती आ रही है। स्वाहा उस समय के ऋषि मुनियों का टैक्स लेकर, जो वे देवताओं को टैक्स देते थे, कर देते थे, वो लेकर जाते थे देवताओं के पास, और बदले में देवता उन्हें अलग अलग सिद्धियां प्रदान करते थे, विद्या प्रदान करते थे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप इंद्रदेव की बात करें तो इंद्रदेव को जो आहुति दी जाती थी प्राचीन काल में, वो बरसात आए, मेघराज की कृपा हो, इसलिए दी जाती थी, क्योंकि इंद्र को मेघराज नाम दिया गया है। वो बरसात के देवता हैं, वर्षा के देवता हैं। तो जब इंद्रदेव को कोई आहुति दी जाती थी प्राचीन काल में, तब इंद्रदेव प्रसन्न होते थे उस रीजन के ऊपर, उस क्षेत्र के ऊपर, और लोगों को बरसात देकर उनकी जो फसल रहती थी वो उगाने में मदद करते थे, क्योंकि पानी के बिना फसल नहीं उग सकती।
करेक्ट।
तो यज्ञ का वास्तविक महत्व यही है कि प्राचीन काल में आप फिजिकल फॉर्म में देवता के साथ कनेक्ट कर पाते थे। इस समय में जो कलयुग चल रहा है अभी, ये समय में आप देवता के सटल फॉर्म के साथ कनेक्ट कर पाते हो यज्ञ के थ्रू। यज्ञ की शक्ति इसलिए बहुत ज़्यादा मानी जाती है क्योंकि भाई जब पंच महाभूत की हम बात करते हैं ना, उसमें अग्नि तत्व का महत्व बहुत है। अग्नि जो है वो सारी चीज़ों को अपने अंदर समा लेती है। अग्नि से कुछ नहीं बच पाता। आप अग्नि से बड़ी से बड़ी चीज़ जला सकते हो, उसके अंदर सारी चीज़ें भस्म हो जाती है, आप विलीन हो जाते हो समग्रतया, संपूर्णतः। और जब आप अपने अस्तित्व को, अपने इग्नोरेंस को, अपने ईगो को, अपनी लालच को भस्म करते हो, तभी आप देवता तक पहुंच पाते हो। और ये महत्व है यज्ञ का।
Okay,
All right,
Awesome, one more time हमने इतना ज़्यादा ज्ञान ले लिया आपसे।
सही में। <laughs>
मज़ा आ जाता है आपसे बात करके Parakh भाई, और मुझे तो लगता है कि आपको हमें बार बार बुलाते रहना ही पड़ेगा।
एक लंबी सीरीज करनी पड़ेगी आपके साथ। <laughs>
डेफिनेटली। और I am sure हमारी जनता को भी आज बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो अगर आपको ये podcast पसंद आया है, आपको पता है क्या करना है, सही लोगों तक इसको पहुंचाना है, शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना है, अवेयरनेस करनी है। और Parakh भाई की जो बुक है, इन्होंने बुक लिखी है, कितनी बुक लिख दी होंगी अब तक आपने?
आठ किताबें।
आठ किताबें ये लिख चुके हैं और उनके लिंक हम डाल रहे हैं description में, आप परचेज़ कर सकते हैं। और आप इनको सभी सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो कर सकते हैं, वो भी हम description में डाल रहे हैं। जाइए, फॉलो करिए और आसपास अवेयरनेस बढ़ाइए अपने सनातन धर्म के बारे में और अपना ध्यान रखिए, बस यही कहेंगे।
बाकी दैट इज़ इट. मज़ा आया तो like comment share and do subscribe to the channel. मिलते हैं नए podcast में, टिल then bye bye,
बाय बाय, जय श्री
जय श्री
जय श्री राम।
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 अरे भाई कहाँ जा रहे हो, podcast ख़त्म नहीं हुआ है। मैं आप लोग को बता दूं Real11 को आप डाउनलोड कर सकते हैं, description में जो लिंक है वहाँ से फटाफट जाओ, डाउनलोड करो और वहाँ पे आप क्रिकेट के साथ साथ लूडो भी खेल सकते हैं। अपने मन चाहे कॉन्टेस्ट में पार्ट लें और लाखों जीतें। और भाई डाउनलोड करने के बाद हमारा refer Code ज़रूर यूज़ करें जो कि है realhit। ठीक है, मिलते हैं नए podcast में, टिल देन बाय बाय।